तुम कहीं भी जाओ, ये कंपास तुम्हें हमेशा घर का रास्ता दिखाएगा।
ऐसी कौन सी चीज है जो इसे चलाती है पर दिखाई नहीं देती?
बेटा, यही तो प्रकृति का रहस्य है। शायद एक दिन तुम खुद इसे समझोगे, क्योंकि तुम्हारी आंखों में सवाल नहीं, खोज है।
14 मार्च अठारह को Germany के उल्म शहर में जन्मे Albert Einstein बचपन से ही साधारण नहीं थे। उनके पिता हरमन आइंस्टाइन विद्युत उपकरणों का छोटा व्यापार चलाते थे और माता पॉलीन एक संवेदनशील पियानो वादक थीं। यहूदी परिवार होने के बावजूद वे धार्मिक कठोरता से दूर तर्क और शिक्षा को सर्वोपरि मानते थे। एल्बर्ट ने बोलना बहुत देर से शुरू किया, लगभग चार वर्ष की उम्र में। परिवार को चिंता रहती, लेकिन जब वे बोलते तो हर शब्द सोच समझकर बोलते थे। पांच वर्ष की उम्र में जब उनके पिता ने उन्हें एक कंपास दिखाया तो उनकी जिज्ञासा ने आकार लिया। वह चुपचाप उसे घुमाते रहे और यह देखकर दंग रह गए कि सुई हर दिशा में घुमाने पर भी उत्तर की ओर लौट आती है। बाद में उन्होंने कहा, उस कंपास ने मुझे सिखाया कि संसार में ऐसी चीजें हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते, पर वे फिर भी मौजूद हैं। यह क्षण उनके भीतर विज्ञान की लौ जलाने वाला साबित हुआ। एक जिज्ञासु मन अब जीवन भर ब्रह्मांड के रहस्यों को समझने की राह पर चल पड़ा था।
अल्बर्ट, तुम आज्ञा का पालन करना नहीं जानते। सवाल पूछना बंद करो और याद रखो जो तुम्हें बताया गया है।
सच्ची शिक्षा वही है जो हमें सवाल पूछने की हिम्मत देती है।
म्यूनिक के स्कूलों में अनुशासन और रटने पर अत्यधिक जोर था। रचनात्मक सोच की कोई जगह नहीं थी। एल्बर्ट इस माहौल में असहज महसूस करते थे। वे किताबों से परे जाकर चीजों को समझना और तर्क खोजना चाहते थे, लेकिन उनके अध्यापक इसे अनुशासन भंग मानते थे। एक शिक्षक ने यहां तक कह दिया, तुम जीवन में कभी सफल नहीं हो पाओगे। परंतु एल्बर्ट का मस्तिष्क पहले से ही परंपरागत सीमाओं से परे सोचता था। उन्होंने गणित, ज्यामिति और कलन स्वयं सीख लिया था, वो भी सिर्फ बारह वर्ष की उम्र तक। अठारह में जब उनके पिता का व्यापार असफल हुआ, परिवार इटली चला गया। एल्बर्ट ने पढ़ाई पूरी करने के लिए Germany में रुकने का निश्चय किया, लेकिन वहां के कठोर नियमों से ऊबकर वे स्कूल छोड़कर परिवार के पास मिलान पहुंच गए। इस निर्णय को समाज ने असफलता माना, पर वास्तव में यह स्वतंत्रता की ओर पहला कदम था, जहां से आइंस्टाइन ने अपनी सोच की उड़ान शुरू की।
मैं असफल नहीं हुआ, बस रास्ता लंबा है। एक दिन यही तारे मेरी समीकरण में उत्तर बनकर लौटेंगे।
बेटा, तुम्हारी सोच अभी दुनिया से आगे है। धैर्य रखो।
अठारह में एल्बर्ट ने स्विस फेडरल पॉलिटेक्निक ज्यूरिक की प्रवेश परीक्षा दी। गणित और विज्ञान में वे असाधारण रूप से उत्कृष्ट थे, लेकिन भाषा और इतिहास में कमजोर अंक मिलने के कारण परीक्षा में असफल हो गए। ये असफलता उन्हें हतोत्साहित नहीं कर सकी। अगले वर्ष उन्होंने आराव के कैंटोनल स्कूल में प्रवेश लिया, जहां की शिक्षण पद्धति स्वतंत्र और प्रेरक थी। वहां उन्हें अपने पहले आदर्श शिक्षक जॉस्ट विंटलर मिले, जिन्होंने कहा, एल्बर्ट, सच्ची शिक्षा वही है जो सोचने की आज़ादी दे। इसने एल्बर्ट के जीवन की दिशा तय कर दी। 1900 में उन्होंने पॉलिटेक्निक से स्नातक की डिग्री हासिल की और गणित और भौतिकी में विशेषज्ञता प्राप्त की। उनके स्वतंत्र और विद्रोही स्वभाव के कारण प्रोफेसरों ने उनके लिए नौकरी की सिफारिश नहीं की। कई महीनों तक वे बेरोजगार रहे और इसी दौरान 1902 में उनके पिता हरमन का निधन हो गया। इतिहास जानता है, यही असफल बेटा आगे चलकर E is equal to M C square के साथ पूरे ब्रह्मांड की समझ को बदलने वाला था।
ये नौकरी मामूली लग सकती है, पर पापा, यहाँ मैं रात को ब्रह्मांड की सच्चाइयों पर सोच सकता हूँ। यही मेरी असली दुनिया है।
एल्बर्ट, तुम इसे मजेदार बना दोगे। <laughs> साधारण काम भी असाधारण विचारों का मार्ग प्रशस्त कर सकता है।
1902 में कई संघर्षों के बाद अल्बर्ट आइंस्टाइन को स्विस पेटेंट ऑफिस, बर्न में तकनीकी सहायक के रूप में नौकरी मिली। काम सुनने में मामूली था, आविष्कारों के विवरणों की जांच करना और उनकी तकनीकी समझ पर ध्यान देना। लेकिन यही साधारण नौकरी उनके लिए वरदान साबित हुई। वे दिन में दस्तावेजों का मूल्यांकन करते थे और रात को अपने छोटे कमरे में ब्रह्मांड के रहस्यों पर विचार करते थे। 1905 का साल उनके लिए अद्भुत बन गया, जिसे बाद में एनस मिराबिलस कहा गया। इस साल उन्होंने प्रकाश विद्युत प्रभाव, ब्राउनियन गति, विशिष्ट सापेक्षता सिद्धांत और E is equal to M C square पर शोध पत्र प्रकाशित किए। उनके विचारों ने विज्ञान के मौलिक नियमों को चुनौती दी और आने वाले समय में पूरी दुनिया को चकित कर दिया। यही स्वतंत्रता उन्हें महान वैज्ञानिक बनाने की नींव साबित हुई।
गुरुत्वाकर्षण कोई शक्ति नहीं है, यह समय और अंतरिक्ष का वक्रत्व है। जब आप ये समझ जाएंगे तो दुनिया बदल जाएगी।
1909 में आइंस्टाइन ज्यूरिक विश्वविद्यालय में प्रोफेसर बने। उनके विचार और शोध छात्रों व सहकर्मियों के लिए चुनौतीपूर्ण और प्रेरणादायक थे। 1915 में उन्होंने सामान्य सापेक्षता सिद्धांत प्रस्तुत किया, जिसने न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के मानक सिद्धांत को बदल दिया। 1919 में सूर्य ग्रहण के दौरान वैज्ञानिक आर्थर एडिंगटन ने उनके सिद्धांत की पुष्टि की। सूर्य के पास से गुजरने वाली रोशनी वाकई मुड़ती थी। अगले दिन अखबारों में प्रकाशित हुआ, विज्ञान में क्रांति, न्यूटन के नियमों की जगह अब आइंस्टाइन का सिद्धांत।
इसी समय से आइंस्टाइन रातों रात विश्व के सबसे प्रसिद्ध वैज्ञानिक बन गए। इसी बीच उनका निजी जीवन संघर्षपूर्ण था। उनकी पहली पत्नी मिलेवा मारिज से तलाक हो गया। 1919 में उन्होंने अपनी चचेरी बहन एल्सा से विवाह किया, जिन्होंने जीवन भर उनकी देखभाल की। विज्ञान में उनका योगदान और निजी जीवन की जटिलताएं इस अवधि की पहचान बन गईं। 1933 में जब हिटलर और नाजी पार्टी ने Germany पर कब्जा किया तो आइंस्टाइन यहूदी और शांतिवादी होने के कारण देश छोड़ने पर मजबूर हो गए। उनका घर लूटा गया और उनके खिलाफ पुरस्कार तक घोषित किया गया। उन्होंने अमेरिका का रुख किया और प्रिंसटन विश्वविद्यालय में स्थायी रूप से बस गए। यह समय उनके लिए नई चुनौतियां लेकर आया। देश, भाषा और संस्कृति बदलना पड़ा, पर उनकी वैज्ञानिक खोजें जारी रहीं। उन्होंने शांति और युद्ध विरोध के सिद्धांतों का पालन किया और जीवन भर मानवता के लिए काम किया। उन्नीस में आइंस्टाइन को पता चला कि नाजी Germany परमाणु बम बनाने की दिशा में काम कर रहा है। उन्होंने तत्काल अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को पत्र लिखकर चेतावनी दी कि यह तकनीक विश्व के लिए खतरा बन सकती है। यह पत्र मैनहट्टन प्रोजेक्ट के लिए प्रेरणा बन गया, जिसके परिणाम स्वरूप हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए गए। इस विनाश ने आइंस्टाइन को गहरे दुख में डाल दिया। उन्होंने सार्वजनिक रूप से परमाणु निरस्त्रीकरण और विश्व शांति के लिए आवाज उठाई। वे एल्बर्ट आइंस्टाइन फाउंडेशन के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय अभियानों में भाग लेने लगे।
कल्पना ज्ञान से अधिक महत्वपूर्ण है। ज्ञान सीमित है, परंतु कल्पना हमें पूरे विश्व की संभावनाएं दिखाती है।
सच में प्रोफेसर, आपकी सोच ने न केवल विज्ञान के नियमों को बदल दिया है, बल्कि हमारी सोच की सीमाओं को भी बदल दिया है।
अमेरिका में बसे आइंस्टाइन ने विज्ञान के साथ साथ गहरी दार्शनिक और मानवीय सोच विकसित की। जीवन के अंतिम वर्षों में उन्होंने एकीकृत क्षेत्र सिद्धांत पर काम किया, जो गुरुत्व, विद्युत और चुंबकत्व को एक सूत्र में जोड़ने का प्रयास था। वे संगीत के बड़े प्रेमी थे। वायलिन बजाना उन्हें मानसिक शांति देता था। वे अक्सर कहते, यदि मैं वैज्ञानिक ना होता तो मैं संगीतज्ञ होता। उन्नीस सौ बावन में इजरायल ने उन्हें राष्ट्रपति बनने का प्रस्ताव दिया, लेकिन उन्होंने विनम्रता से इनकार कर दिया, कहते हुए कि मेरे पास लोगों से निपटने की योग्यता नहीं है। आइंस्टाइन सादगीपूर्ण जीवन जीते थे। सामान्य कपड़े पहनते, बिना मोजों के घूमते और कहते, मैं नियमों से नहीं, विचारों से जीता हूँ। उनका यह जीवन दर्शन आज भी वैज्ञानिकों और मानवता के लिए प्रेरणा स्रोत है।
जीवन को कृत्रिम रूप से बढ़ाना अर्थहीन है। मैंने अपना काम पूरा कर लिया है। अब जाने का समय है।
आपके विचार और ज्ञान अमर हैं अल्बर्ट। दुनिया हमेशा आपके संदेश से प्रबुद्ध रहेगी।
18 अप्रैल 1955 को Albert Einstein का निधन छिहत्तर वर्ष की आयु में हुआ। उन्होंने जीवन के अंतिम क्षणों में भी विज्ञान, कल्पना और मानवता पर ध्यान केंद्रित किया। उनके शरीर का दाह संस्कार और मस्तिष्क का अध्ययन यह दिखाते हैं कि उनका दिमाग सामान्य से अलग था। उनकी छवि आज भी हर वैज्ञानिक खोज में जीवित है, चाहे वह अंतरिक्ष की रहस्यमयी तस्वीरें हों, ब्लैक होल की खोज या समय और गुरुत्व का अध्ययन। उनके अमर संदेश ने प्रेरित किया। विफलता से मत डरो, सवाल पूछो और कल्पना करो, यही तीन चीजें मानवता को आगे बढ़ाती हैं। Albert Einstein की सोच, शांति की कामना और विज्ञान के प्रति समर्पण आज भी पूरी दुनिया के लिए मार्गदर्शक है।
सफलता केवल पद या अंक से नहीं मापी जाती, बल्कि जिज्ञासा, धैर्य और कल्पना से होती है। यही असली मार्गदर्शन है।
Albert Einstein का जीवन हमें यह सिखाता है कि असली प्रतिभा किसी परीक्षा या पद से नहीं मापी जाती। बाल्यावस्था में बोलने में विलंब और स्कूल में संघर्ष ने उन्हें असामान्य बनाने के बजाय उनकी जिज्ञासा और सोच को और गहरा किया। पेटेंट ऑफिस में साधारण नौकरी ने उन्हें स्वतंत्र सोच और शोध का समय दिया, जिससे उन्होंने विशिष्ट और सामान्य सापेक्षता सिद्धांत E is equal to M C square और प्रकाश विद्युत प्रभाव जैसे अनूठे योगदान किए। उन्होंने विज्ञान को केवल ज्ञान तक सीमित नहीं रखा, बल्कि मानवता और शांति की सेवा के लिए भी इसका उपयोग किया। नाजी Germany के परमाणु कार्यक्रम के खतरे से दुनिया को चेताया और अपने जीवन के अंतिम वर्षों में शांति, कल्पना और एकीकृत क्षेत्र सिद्धांत पर ध्यान दिया। आइंस्टाइन का जीवन यह दर्शाता है कि असफलता डरने की नहीं, सीखने और खोजने की दिशा देती है। विनम्रता, धैर्य और कल्पना शक्ति के साथ हर चुनौती को स्वीकार करना मानवता और विज्ञान में सच्ची महानता की कुंजी है।